आपके फ़ोन में BSNL की सिम डली है, उसमें आप वोल्ट एल टी यहाँ पे अनेबल करना चाहते हैं, एल टी मोड, तो उसे आप कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं वोल्ट एल टी क्या होता है और आप इसे अपनी BSNL की सिम में कैसे चालू करेंगे। देखो, इसका सीधा सा मतलब होता है कि आप जो ऑडियो क्वालिटी है कॉल करेंगे तो वो काफ़ी अच्छी बेहतरीन आवाज़ जाएगी, ठीक है, जैसे एच डी क्वालिटी में, ठीक है। तो इसलिए ये होता है 4G के लिए। 5G के लिए वी ओ एन आर होता है, वो अलग होता है, ठीक है। और यहाँ पे आप अपनी BSNL की सिम में से अनेबल करना चाहते हैं, जैसे ये देख सकते हैं हमारे फ़ोन में ये अनेबल है, ये देख पा रहे हैं BSNL 4G यहाँ आ रहा है, ठीक है। जूम करके दिखा देता हूँ आपको। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे इस तरीके से ये देखो आ रहा है BSNL मोबाइल, और यहाँ पे देख सकते हैं 4G यहाँ आ रहा है, ठीक है। मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है। अब यहाँ पे मैं यूट्यूब पे क्लिक करता हूँ और ये यूट्यूब भी यहाँ चल रहा है, नेटवर्क आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपको कैसे चालू करना है उसके लिए देखो क्या करेंगे आप, सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग में जाइए, मोबाइल नेटवर्क में जाइए, जो भी सिम हो BSNL की जिसमें स्लॉट में लगी हो उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको दिख जाएगा नीचे यूज़ वोल्टी, ये बंद हो सकता है तो इसे चालू कर दीजिए, ठीक। जैसे मैंने चालू कर दिया, ये देखो यहाँ पे थोड़ी देर में आ जाएगा, ये देखो आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये भी सेटिंग कर लेंगे एक्सेस पॉइंट नेम की, तब भी ये सही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए पी एन सेटिंग बता देता हूँ आपको जो वायरल है अभी चल रही है, ठीक है। 4G network भी आएगा यहाँ पे आपके फ़ोन में, ई आई एच आ रहा है तो, तो जैसे इस पर एरो पे क्लिक करेंगे आप, उसका देखो यहाँ पे नेम पे आपको डालना है BSNL नेट, इस तरीके से दिख रहा होगा आपको। सेम ए पी एन भी, भी आपको यही डालना है, ठीक है। Proxy, port, user name, password, server, M M S C, M M S proxy, M S port, ये सभी खाली छोड़ देना है। एम सी सी पे क्लिक करना है, 404 करके ओके कर देना है। एम एन सी पे क्लिक करके इसे आप चौवन कर लीजिए, जैसे इसे बता रहा हूँ। ऑथेंटिकेशन टाइप पे क्लिक करके नॉन कर दीजिए। ए पी एन टाइप पे क्लिक करके ये देख सकते हैं default comma S U P L, इस तरीके से डाल के ओके कर दीजिए। उसका यहाँ दिखेगा आपको ए पी एन प्रोटोकॉल, ये आपका नीचे वाला सेलेक्ट करना है 4 और 6। रोमिंग वाले पे क्लिक करेंगे, ये सिलेक्ट कर लीजिए नीचे वाला, बैरियर पे क्लिक कीजिए, ऊपर वाला सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। M V N O type ये नॉन कर दीजिए। उसके बाद इस सेटिंग को यहाँ पे सेव कर दीजिए। सेव करेंगे, यहाँ पे आपका यहाँ 4G आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से देखो फिर भी नहीं आ रहा है तो आप हमें कमेंट करके बताइए। जय हिंद।